Very good morning, financial freedom show में आपका स्वागत है। मैं हूँ C S Sudheer. मिस्टर गंगाधर ने फाइनेंशियल ffreedom App पर सवाल पूछा है। वो पूछते हैं, एस्टेट प्लानिंग क्या है? भारत में एस्टेट प्लानिंग ज्यादातर नहीं होती। हम सोचते हैं हमारी एस्टेट सिर्फ हमारे जाने के बाद बंटनी चाहिए, इसलिए हम उसे ऐसा ही छोड़ देते हैं, परिवार वालों को झगड़ने के लिए छोड़ देते हैं और सचमुच लोग लड़ते हैं, जो इतना बुरा है, कितनी शर्म की बात है। मैंने देखा है कि लोग महल बनाते हैं, उन्होंने एस्टेट प्लानिंग नहीं की, इसलिए उनके परिवार वाले उनकी मौत के बाद झगड़ने लगे, रास्ते पर कुत्ते बिल्लियों की तरह, वो भी खुली हुई गलियों में, जो शर्मनाक है। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए एस्टेट प्लानिंग बहुत जरूरी है। बहुत लोग सोचते हैं कि हमें एस्टेट प्लानिंग तब करनी चाहिए जब हम 60 या 70 साल के होते हैं। ये गलत है। जिस दिन आपकी जायदाद के लिए या एसेट के लिए एक से ज्यादा कानूनी उत्तराधिकारी आता है तो आपको पूरी तरह से एस्टेट प्लानिंग करनी चाहिए, जिस भी दिन हो। उदाहरण देखिए, आज आपके माँ-बाप हैं और जिस दिन आपकी शादी होती है आपकी पत्नी होती है। अभी आपके पास कुछ एसेट है। अगर आपका खुद का एसेट है, यानी आपने खरीदा हुआ एसेट है, तो एस्टेट प्लानिंग का विचार कीजिए। अगर आपको अपने पूर्वजों की जायदाद मिली है, ऐसे में एस्टेट प्लानिंग की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो पहले से ही बटा हुआ है। अब मानकर चलिए मुझे मेरे पिता से 100 करोड़ की जायदाद मिली है, तो इसका मतलब मेरा बेटा, मेरी पत्नी, मेरी बेटी, ये सब लोग या फिर मेरा भाई, इन सबको उस पर अधिकार होगा और वो कानूनी तौर पर बटा होगा। लेकिन अगर मैंने खुद 100 करोड़ के एसेट बनाए हैं तो मैं खुद तय करूँगा मुझे किसे देना है। मैं पूरे के पूरे 100 करोड़ मेरे बेटे, मेरी बेटी, मेरी पत्नी, जिन्हें मैं चाहूं दे सकता हूं, है ना? तो अब एस्टेट प्लानिंग आपको मदद करती है नॉमिनी या कानूनी उत्तराधिकारी या अपने परिवार के सदस्यों को जायदाद बांटने में, या आप जिसे भी देना चाहें, जैसा भी आप करना चाहें। मानकर चलिए मैंने अपने बलबूते पर 100 करोड़ की जायदाद बनाई है, मेरी खुद की, तो अब मैं तय कर सकता हूं कि मैं ये पूरे 100 करोड़ की जायदाद एनजीओ को दूँ या फाउंडेशन को, या मैं चैरिटी को दे सकता हूं। ये मेरा निर्णय होगा क्योंकि वो मेरी अपनी जायदाद है। इसी तरह आपने देखा होगा कि कई सारे अरबपतियों ने, जो बहुत ही ज्यादा अमीर हैं, उन्होंने अपनी खुद की जायदाद के 90%, 95% जायदाद ऐसे ही दान कर दिए हैं चैरिटी में। ये आपके हाथ में होता है। और दूसरी जरूरी बात यह है कि एस्टेट प्लानिंग तो बस बंटवारा करके जायदाद को हमारी अगली पीढ़ी के नाम करना है। माफ कीजिए, ये गलत है। जरा सोच कर देखिए। मानकर चलिए मेरे पास 100 करोड़ की प्रॉपर्टी है और मान के चलिए मेरे 3 बच्चे हैं। मैं कहता हूं कि जो जिंदगी में अच्छा बनाता है, जो 100 करोड़ कमाता है उसे 60 करोड़ मिलेंगे। जो खुद से जिंदगी में सिर्फ 20 करोड़ के एसेट बनाता है तो उसे सिर्फ 20 करोड़ मिलेगा। तो मैं इस तरह से भी बंटवारा कर सकता हूं। तो इसका मतलब तो जैसे कि कंपनी में होता है, बोनस इंसेंटिव मिलता है, उस तरह आप प्रॉपर्टी का इस्तेमाल कर सकते हैं ताकि वो ज्यादा मेहनत करें, भविष्य के बारे में सोचें। तो ये बातें हो सकती हैं, जरा सोचिए। लेकिन दुख की बात यह है कि बहुत से माँ-बाप अपनी बनाई हुई जायदाद को उनके बच्चों की जरूरतों के लिए एक सहारा बनाते हैं। ये गलत है। उनके लिए इतना आसान नहीं बनाना है, उल्टा आपको उनको ढकेलना है, उनमें वो जागृति लानी है। इससे उनकी नींद उड़नी चाहिए और बड़ी चीजों के पीछे भागना चाहिए, तभी वो आगे बढ़ेंगे। नहीं तो वो आलसी बन जाते हैं और वो किसी और चीज के बारे में सोचते नहीं हैं, क्योंकि वो जानते हैं कि आपकी जायदाद उनकी होने वाली है। Estate Planning के बारे में आगे सीखिए, ffreedom App को चुनिए। ffreedom App पर एस्टेट प्लानिंग पर विस्तृत कोर्स है जिसमें आपको एक-एक करके एस्टेट प्लानिंग का मार्गदर्शन मिलेगा। उसका इस्तेमाल कीजिए, मुझे यकीन है इससे आपकी जिंदगी बदलेगी। इतना ही नहीं, अगर आपका कोई भी सवाल है Personal Finance, करियर, फार्मिंग या बिजनेस पर, आप ffreedom App पर पोस्ट कर सकते हैं। मैं अगले एपिसोड में उसका जवाब दूंगा, जरूर से जरूर दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। प्रज्ञ बने, धनी बने।